केंद्र सरकार ने उत्तर पूर्व राज्य मेघालय से आर्म्ड फोर्स स्पेशल पावर एक्ट अफस्पा को पूरी तरह हटा दिया है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आखिर ये अफस्पा कानून है क्या? इस कानून के तहत क्या अधिकार दिए जाते हैं? चलिए बताते हैं। अफस्पा अशांत क्षेत्रों में सुरक्षा बलों को बिना किसी पूर्व नोटिस के किसी व्यक्ति को गिरफ्तार करने और ऑपरेशन चलाने की विशेष इजाजत देता है। 45 साल पहले भारतीय संसद ने अफस्पा यानी आर्म्ड फोर्स स्पेशल पावर एक्ट 1958 को लागू किया, जो एक फौजी कानून है जिसे डिस्टर्ब क्षेत्रों में लागू किया जाता है। यह कानून सुरक्षा बलों और सेना को कुछ विशेष अधिकार देता है। अफस्पा को 1 सितंबर उन्नीस सौ अट्ठावन को असम, मणिपुर, त्रिपुरा, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और नागालैंड सहित भारत के उत्तर पूर्व में लागू किया गया था। इन राज्यों के समूह को सात बहनों के नाम से जाना जाता है। इसे भारतीय संघ से अलग पूर्वोत्तर राज्यों में हिंसा रोकने के लिए लागू किया गया था। विभिन्न धार्मिक, नस्लीय, भाषा, क्षेत्रीय समूहों, जातियों, समुदायों के बीच मतभेद या विवादों के कारण राज्य या केंद्र सरकार किसी क्षेत्र को डिस्टर्ब घोषित करती है। अफस्पा के अधिकार के तहत सशस्त्र बलों के पास शक्ति होती है कि वे राज्य में उनकी चेतावनी के बाद यदि कोई व्यक्ति कानून तोड़ता है और अशांति फैलाता है तो सशस्त्र बल के विशेष अधिकारी द्वारा आरोपी की मृत्यु हो जाने तक अपने बल का प्रयोग कर सकती है। सशस्त्र बल किसी भी असंदिग्ध व्यक्ति को बिना किसी वारंट के गिरफ्तार कर सकते हैं। गिरफ्तारी के दौरान उनके द्वारा किसी भी तरह की शक्ति का इस्तेमाल किया जा सकता है। अफसर परिवार के किसी व्यक्ति, संपत्ति, हथियार या गोला बारूद को बरामद करने के लिए बिना वारंट के घर के अंदर जाकर तलाशी ले सकता है और इसके लिए जरूरी बल का इस्तेमाल कर सकता है। एक वाहन को रोककर या गैरकानूनी ढंग से जहाज पर हथियार ले जाने पर उसकी तलाशी ली जा सकती है। यदि किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जाता है तो उसको जल्द ही पड़ोसी पुलिस स्टेशन में अपनी गिरफ्तारी के कारण के साथ उपस्थित होना होता है कि उसको क्यों गिरफ्तार किया गया। सेना के अधिकारियों को उनके वैध कार्यों के लिए कानूनी प्रतिरक्षा दी जाती है। सेना के पास इस अधिनियम के तहत अभियोजन पक्ष, अनुकूल या अन्य कानूनी कार्रवाई के तहत अच्छे विश्वास में काम करने वाले लोगों की रक्षा करने की शक्ति है। इसमें केवल केंद्र सरकार हस्तक्षेप कर सकती है। इरोम शर्मिला ने अफस्पा हटाने के लिए करा 16 साल संघर्ष। इस कानून का विरोध करने वालों में मणिपुर की कार्यकर्ता इरोम शर्मिला का नाम प्रमुख है, जो इस कानून के खिलाफ 16 सालों से अनशन पर थी। उनके विरोध की शुरुआत सुरक्षा बलों की कार्यवाही में कुछ निर्दोष लोगों के मारे जाने की घटना से हुई। संयुक्त राष्ट्र के मानवाधिकार आयोग के कमिश्नर नवीनतम पिल्लई ने 23 मार्च 2009 को इस कानून के खिलाफ जबरदस्त आवाज उठाई थी और इसे पूरी तरह से बंद कर देने की मांग की थी।